नमस्कार, मैं डॉक्टर अनीता चौधरी। बच्चों, जैसा कि आपको पता है, हम सिंहल द्वीप वर्णन पढ़ रहे हैं और जायसी ने जो सिंहल द्वीप के बाज़ारों का और वहाँ का जो ऐश्वर्य है, वहाँ का वैभव है, उसकी सुंदरता है, उसका बहुत ही सुंदर वर्णन हमने कल पढ़ा था और उसी क्रम में आज देखिए। ले के फूल बैठी फुलवारी, पान अपूरब धरे संवारी। सौधा सबे पी बैठले गांधी, फूल कपूर खिरौरी बांधी। कतहु पंडित पढ़हि पुरानु, धर्म पंथ कर करहि बखानु। कतहु कथा कहें किछ कोई, कतहु पखंडी काठ नचावा। कतहु चिरहटा पंखी लावा, कतहु पखंडी काठ नचावा। कतहु नाद सब होई भला, कतहु नाटक चेटक कला। कतहु काहू ठग विद्या लाई, कतहु केहि मानुष बौराई। चरपट चोर गंठि छोरा, मिले रही ओही नाच। जो ओही हाट सजग भा, गठी तापर पे बाँच। देखिए, फुलहारी मैंने होता है मालिनें, जो फूलों को लेके आती हैं मालिनें होती हैं। ताप और सौंधा मैंने गंधी, सुगंधी बेचने वाले, खिरोरी में टिकिया होती है और बखानू मैंने वर्णन होता है, चिरहटा मैंने बहेलिया होता है, पंखी आप जानते हो पक्षी के लिए आया है, पखंडी कठपुतली वाला होता है, काठ मतलब कठपुतली जिसे बनाई जाती है, नाद सब मतलब गाना बजाना हो गया, चेटक मने इंद्रजाल, चेटक कला मने जादू की कला, ठग विद्या लाई ठग विद्या प्रदर्शित करने वाले, बौराई मतलब बावला कर देना, चटपट मैंने चालाक, गंठी छोरा में जेब काटने वाले या गांठ काटने वाले, वही मैंने उस सजग मैंने सावधान, और गंठी मैंने क्या होता है पूंजी। अब इस छंद में जायसी ने सिंहल की हाट का वर्णन करते हुए कहा है कि यहाँ मालिनें गंधी, पंडित, खेल कूद करने वाले, चेटक, ठग, चोर और गंठकटे आदि सभी दिखाई देते हैं। इसका संसार सांसारिकता का अर्थ भी आप इससे ले सकते हैं। इसके दो अर्थ होते हैं। सिंहल की बाजार में मालिनें फूल लेकर बैठी हुई हैं और तमोली अच्छे अच्छे पान संभाल कर चुने हुए हैं। सुगंधिकार सब प्रकार के सुगंध द्रव्य, इत्र आदि लिए बैठे हैं। फूल, कपूर, केवड़ा की गंध में बसाई हुई कत्थे की टिकिया रखे हुए हैं। कहीं पंडित पुराण का पाठ कर रहे हैं और धर्म मार्ग की चर्चा भी कर रहे हैं। किसी स्थान पर सुंदर कथा हो रही है और कहीं और कहीं पर सुंदर नाच कूद हो रहा है।
कहीं पर बहेलिया पकड़कर लाए हुए पक्षियों को बेच रहा है और कहीं पर कठपुतली वाला कठपुतली का नाच कर रहा है। कहीं पर सुंदर गायन हो रहा है और कहीं पर नाटक का जादू का तमाशा हो रहा है और कहीं पर कोई ठग विद्या द्वारा किसी को ठग रहा है और कहीं पर कोई किसी मनुष्य को बावला बनाकर लूट रहा है। मतलब यह जो संसार की तरह यह बाज़ार है तो यहाँ विभिन्न प्रकार के लोग बैठे हुए हैं जो अपनी अपनी चीज़ों से लोगों को आकर्षित कर रहे हैं। उस नाच में बीच में चोर, बदमाश, बहु मिथ्यावादी, मिथ्या माने झूठ बोलने वाला और गणकटे मिल मिलते रहते हैं, जो दर्शकों की पूंजी चालाकी से हर लेते हैं। जो लोग सावधान होकर वहाँ रहते हैं, उन्हीं की पूंजी बच जाती है। अब देखिए इसमें कहा कि यह संसार भी इस हाट के समान ही है। यहाँ पर अपनी ओर आकर्षित करने वाली जो बुरी चीज़ें हैं, वो अपनी ओर व्यक्ति को आकर्षित करती हैं और जो उनके आकर्षण में बंध जाता है, वह अपने आप को उसमें खो देता है, यानी वो उसमें डूब जाता है, उसका उद्धार नहीं हो पाता है। और जो इस बाज़ार से, इस आकर्षण इस आकर्षण में जो लोग बंध, बंधते नहीं हैं, वो लोग उस आकर्षण आकर्षण से दूर हो जाते हैं और संसार से मुक्ति पा जाते हैं। अब इसमें कवि कहता है कि यह जो संसार है, संसार में चोर गटकटे और मिथ्यावादी और दूसरे भटकाने वालों की कमी नहीं है और जो इनके बीच में रहकर वही मनुष्य, रहकर भी वो मनुष्य सांसारिक और परंपरा, परमार्थिक संपत्ति की रक्षा कर सकता है, जो कि वह विवेक के साथ सचेत रहता है ना। जो अपनी बुद्धि से, अपनी विवेक से सचेत होकर इस संसार में रहता है, वही वही उसी का जीवन सार्थक होता है, उसी का जीवन सफल होता है। वरना आपको आकर्षित करने वाली बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको आकर्षित करके उसको आपको भवसागर में डुबो देती हैं। <clears throat> इसमें अलंकार में इसमें समासोक्ति अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है इसमें। अब अगला देखिए। पुनि आए सिंहलगढ़ पासा, का बरनो जनु लाग आकाशा, तरहि करन ही बासुकी कै पीठी, ऊपर इंद्र लोक पर दीठी, परा खोह चहु दिशि आंख अस बांका, कांपे जांघ जा, जाई नहीं झांका, अगम सूझ देख देखी डर खाई, परे जो सपथ पर पर तारही जाई। नव पौरी बांकी नवखंडा, नवों जो चढ़े जाई बर बरमंडा, कंचक कोट जरे नग सीसा, नखत ही भरी बीजु जन दिशा, लंका से चाही ऊंच गढ़ताका, निरख न जाई दीठ तन बांका। हिय न समाई दीठ नहीं, जानहु ठाड़ सुमेर, कहाँ लाग कहाँ लगे कहों ऊंचाई, कहें लगी बरनो फेर। अब इसमें देखो, इसमें सिंहल द्वीप की विशालता का वर्णन कवि करता है। पहले हम इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। अब का वर्णन मतलब क्या उसका वर्णन करें। पासा मैंने समीप, करने मैंने दिग्गज, वासुकी मैंने शेषनाग। और तरह ही करनी मैंने पीठी है ना, नीचे की ओर वासु के दिग्गज दिग्गजों और शेषनाग की पीठ पर टिकी हुई है पृथ्वी। दीठी मैंने दृष्टि, खोह मैंने खाई, बाका मैंने वक्र, डर मैंने खाई, भय खा, डर खाई मैंने भय खाता है ना। और बाकी में चक्करदार, ब्रह्मंडा मैंने ब्रह्मांड। ताका मैंने देखने में, कंचन मैंने सोने का, कंचन कोट मैंने सोने का परकोटा। और बीजू मैंने विद्युत है, बिजली। दिशा मैंने दिखाई दिया, चाहे मैंने बढ़कर, फिर मैंने घेरा या विस्तार। इसमें उन्होंने सिंहल द्वीप की विशालता और ऊंचाई का वर्णन इसमें किया है। सिंहल नगर की वाटिकाओं और हाटों का सौंदर्य देखने के पश्चात सिंहलगढ़ के समीप आए। उसका क्या वर्णन किया किया जाए, है ना? तो सारी सिंहल नगर, सिंहल के नगर का वर्णन कर लिया, वहाँ के उपवनों का वर्णन किया, वाटिकाओं का वर्णन किया और वहाँ की जो तालाब छोटे छोटे तालाब हैं, सरोवर हैं, पनघट हैं और वहाँ के लोगों का वर्णन किया, बाज़ारों का वर्णन किया तो सभी जो हैं अनुपम सौंदर्य से भरे पड़े हैं। तो उसके आगे वो कहते हैं कि अब मैं सिंहल द्वीप का क्या वर्णन करूँ, किस प्रकार से उसका वर्णन, वो इतना सुंदर है, किस प्रकार से उसका वर्णन किया जाए। वह इतना ऊँचा था मानो आकाश से लगा हुआ हो। उसकी नींव इतनी गहरी है कि वह पाताल में दिग्गजों और शेषनाग की पीठ पर ठहरा हुआ है और वह इतना ऊँचा है कि उसको देखने में दृष्टि इंद्रलोक से जो लगती है उसके चारों ओर बहुत गहरी अद्भुत खाई है। उसे ऐसा लगता है वह इतना ऊँचा है जैसे वह उसके, वह इंद्रलोक से लगा हुआ हो और उसके चारों ओर गहरी खाई है और जिसको देखते ही पैर कांपने लगते हैं, है ना। वो इतना ऊँची, ऊंचाई हम दृष्टि करते हैं तो हमारे पैर भी कांपने लगते हैं। उसमें झांकने का साहस तो होता ही नहीं है। उसके चारों ओर जो खाई लगी है उसमें झांकने का साहस तो व्यक्ति कर ही नहीं सकता है। वह खाई ऐसी अगम्य और असूस थी कि देखने वाला देखते ही भय खाता था और उसमें गिर जाता था। वह सीधा सात पातालों में पहुँच जाता था। सिंघलगढ़ में नौ खंडों में बाकी नौ पौरियाँ हैं, जो उन नौ मंजिलों से चढ़कर उन पर पहुँच जाता है तो उसे ऐसा ऐसा लगता है मानो वह ब्रह्मांड आकाश में पहुँच गया हो। उसका परकोटा लंकागढ़ से भी ऊँचा दिखाई पड़ता है, इसलिए वह देखा नहीं जा सकता। उसकी ओर देखते हुए दृष्टि और मन दोनों थक जाते हैं। वो इतना ऊँचा है, वहाँ का जो भवन है वह इंद्रलोक के समान है। और जो व्यक्ति उसमें जो पौरियाँ लगी, नौ खंड हैं उसके, नौ पौरियाँ हैं और उन मंजिलों को चढ़कर जो ऊपर जाता है, वो सिंघलगढ़ में जो जाता है वह ऐसा लगता है मानो वह जैसे ब्रह्मांड में आकाश में पहुँच गया हो।
तो यहाँ पर ये कह रहे हैं लंका के, लंका गढ़ से भी वो ऊँचा दिखाई देता है। वहाँ का जो परकोटा है, जो उस किले के चारों ओर परकोटे हैं, वह लंका गढ़ से भी ऊँचे दिखाई जाते हैं। उसको देखने में कवि कहता है कि मन और दृष्टि दोनों ही थक जाते हैं। अब देखिए, सिंहलगढ़ इतना विशाल है कि वह हृदय में नहीं समाता और उसकी ऊंचाई तक दृष्टि भी नहीं पहुँच पाती। वह ऐसा लगता है मानो सुमेरु ही खड़ा हो। कवि कहता है सुमेरु पर्वत जो होता है वो कह रहा है सुमेरु पर्वत के समान प्रतीत होता है वहाँ का गढ़ जो है। कवि कहता है कि मैं उसकी ऊंचाई का वर्णन कहाँ तक करूँ और उसके धरे विस्तार को कहाँ तक कहूँ, अर्थात उसकी ऊंचाई और विशालता का वर्णन किया नहीं जा सकता है, मेरे वर्णन से वह परे है। वो इतना विशाल है, वो इतना ऊँचा है कि उसका वर्णन किया जाना असंभव है। अब यहाँ पर जो अप्रस्तुत अर्थ भी इसमें है एक, जैसे यहाँ पर इसमें योग साधना का आ, संकेत यहाँ पर कवि करता है। जैसे हठ योग में सिंहल द्वीप को सिद्ध पीठ माना गया है, है ना। नौ खंडों और नौ द्वारों से जायसी ने शरीर के नौ द्वारों की व्यंजना की है कि हमारे शरीर में नौ नौ द्वार हैं। और हठ योग जो होता है, हठ योग में यह माना जाता है, हठ योग में मानव शरीर को संपूर्ण संसार का रूप मानकर ही साधना की जाती है, है ना। हठ योग की साधना की तरह सिंघल पर चढ़ चढ़ना दुष्कर है, सिंघलगढ़ पर चढ़ना दुष्कर होता है। हठ योग साधना में कुंडलिनी सुषुम्ना मार्ग से शरीर के नौ द्वारों को पार कर दसवें द्वार ब्रह्मरंध्र में पहुँचती है और यही योग साधना की चरम उपलब्धि है। तो इस प्रकार जो सिंहलगढ़ है यह भी हमारे शरीर के समान है, जिसमें नौ द्वार हैं, नौ पौड़ियाँ हैं, जिसमें जिसमें चढ़ता हुआ अपने हठ योग के द्वारा, अपने साधना के द्वारा व्यक्ति ऊपर चढ़ता ही जाता है और योग और फिर वह सुषुम्ना मार्ग से शरीर के नौ द्वारों को पार कर दसवां द्वार जो जहाँ पर ब्रह्मांड है वहाँ पर पहुँच जाता है और यही योग की चरम उपलब्धि है, है ना। तो इसमें ये भी कर सकते, कह सकते हैं कि इस शरीर में नौ खंड हैं, वक्र नौ खंड हैं और योग साधना के द्वारा कुंडलिनी शक्ति ऊर्ध्वमुखी होकर जब इन नौ खंडों को पार कर लेती है तभी वह ब्रह्मरंध्र में पहुंचती है और वहाँ पर हमें साधना की चरम उपलब्धि होती है, है ना। इसको अच्छे से पढ़ लेना, ये इम्पोर्टेंट है। अब इसमें एक दूसरी पंक्ति में आया है, देखिए इसमें तरह ही करन ही वासुकी क्या पीठी, है ना। तो यहाँ पर आ, कहा जाता है कि सिंहलगढ़ की नींव कूर्म और वासुकी की पीठ पर है, है ना। जब पौराणिक मान्यता के अनुसार पृथ्वी पाताल में कूर्म माने क्या होता है, कछुआ, है ना। कूर्म की पीठ पर, कछुए की पीठ पर, चार दिग्गजों की पीठ पर या शेषनाग के फन पर टिकी हुई है, ऐसा माना जाता है। इसलिए यहाँ पर जायसी ने इसको वर्णन किया है।
इसमें अपना अलंकार देखते हैं। अलंकार पूरे छंद में संबंधातिशयोक्ति है, अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है इसमें। सभी में इसमें रूप का अतिशयोक्ति, समासोक्ति और कंचन कोटि में उपमा अलंकार है। अगम असूज में छेकानुप्रास है है ना। आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, नहीं आएगा आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप पर, मैं आपको दोबारा से बताऊंगी इससे। आज इतना ही, आप ध्यान से पढ़िए इसको।